लखी सराई जिले के सुर्गरा बाजार इस्तिट डिजिटल स्टूडियो में गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने चापे मारी की चापे मारी के तौरान पिस्टल और गोली के साथ दो युवक को पुलिस ने गिरफतार किया इस सम्मन्द में लकी सराय पुलिस अधिक्षक सुसील कुमार ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर सुर्गरा बाजार में इस्टूडियो की यार में मुंगेट के हत्यार तसकर के साथ मिलकर हत्यार की तसकरी की सूचना पाकर पुलिस ने चापे मारी की चापे मारी के दोरान अनीर कुमार वा अरुन कुमार दो अभ्युक्त को चार पिस्टल, आर्ट मैग्जीन, छो गोली और तीन मोबाइल के साथ पुलिस ने गिरभतार किया आज सुबह में एस्पी ऑपरेशन दस्री अमरितेश कुमार जो एस्पी ऑपरेशन लखी सराय है उनको सूचने मिली थी कुछ अवय हतियार का दहंदार सुर्गणा पजार में किया जा रहा है जिसके आलोग में टीम मनाई गी जिसमें एस्पी ऑपरेशन के नित्रित्र में और सुर्गणा चंदन कुमार और सी आईटी की टीम थी उनके दवारा फिर उसी सुचना के आलोग में शापे माली की गई तो सुर्गणा पजार में एक अनील डिजिटल स्टूडियो है जो फोटोग्राफी रताव करती है उसके अंदर जब सर्च किया गया तो वहां पे टूटल चार पिस्टल आर्ट मैगजीन है छे कोली और उसके साथ तीन मोबाइल भी किया गया है जब्त किया गया है और इस तसक्र जो कि मंगीर से इलाके अर्प एकिसे बीदाटा थे और सक्राहिक ये दो सब्सक्राइब करते हैं जैसा अभी है कि ये इसकी सप्लाइब काफी मतलब जैसा कि इसका कहना है कि पुछ बेगु सराय में भी सप्लाइब करता था कुछ अभी सरॉषराय में चीज़ा देख आधि पुछ काुछ मतली और नियुक्राइं हम कर द suited चेंशों में इसके इसके से जब्सक्राइब करेंगे कि क्या का नोदो कहा कहां से लाका से जाथा है कि साथे चीजिव में ही इंवस्टीईशन चल रहा है